Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए फ्रेंड्स, अब हम Exercise 8.6 का लास्ट क्वेश्चन करेंगे, क्वेश्चन नंबर 36। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर से है ये। देखिए हर क्वेश्चन इस एक्सरसाइज का इंपॉर्टेंट है, आप किसी भी बोर्ड से हो, आपका 6 नंबर का क्वेश्चन इस एक्सरसाइज से आना ही आना है। तो उम्मीद करता हूं कि आपने पूरी एक्सरसाइज एक एक क्वेश्चन देखा होगा और आप अच्छे से समझ पाए होंगे। देखिए लास्ट क्वेश्चन देखते हैं अब इस एक्सरसाइज का क्या कहता है। The sum of the surface area of rectangular parallelepiped. कहता है सम, सम किसका सम भाई? सरफेस एरिया का सम। किसके सरफेस एरिया का? Of a rectangular parallelepiped with sides x, 2x and x by 3 and a sphere is given to be constant. देखो क्या कह रहा है क्वेश्चन में। सबसे पहले तो एक वर्ड नया आया है, उसको जानेंगे हम कि क्या वर्ड है। कहता है rectangular parallelepiped है। सबसे पहले तो ये समझे कि parallelepiped होता क्या है। parallelepiped जो है वो क्या होता है, मान लो कोई भी क्यूबॉइड शेप मान ले आप, ठीक है, कोई भी क्यूबॉइड शेप मान ले आप, और उसमें मतलब आप ये समझे जैसे यहां पे मैंने ये जो फिगर बनाया है, ठीक है, इस फिगर में मैंने क्या किया है कि हर एक एंगल 90 डिग्री का लिया है, क्योंकि ये rectangular parallelepiped का फिगर है। तो इसने बोला है ना rectangular parallelepiped, ये उसका फिगर है। ये क्या है, एक क्यूबॉइड शेप ही है, ठीक है। अब बात कर रहे parallelepiped की, तो parallelepiped क्या होगा, अगर इसका हर एक फेस, जैसे ये फेस जो दिख रहा है आपको आगे वाला, ये या कोई भी फेस आप लगाएं, वो एक पैरेललोग्राम की शेप में हो, सारे छह के छह फेस इसके पैरेललोग्राम की शेप में हो, उसको बोलेंगे parallelepiped. और अगर rectangular parallelepiped की बात कर रहा है तो एंगल 90 डिग्री का होना चाहिए। तो फिर आपको वो क्या करना है, 90 डिग्री का एंगल जो है कब बनेगा, जब ये पूरा ऐसे होगा, है ना, तब ये rectangular parallelepiped बोलेंगे हम इसको। अब ये क्या है, क्यूबॉइड ही है, ठीक है। अगर बात करें rectangular parallelepiped की तो ये क्या है, क्यूबॉइड है, ठीक है। अब इसमें इसने इसकी साइड्स दी हैं, क्या दी हैं, साइड्स। तो देखो भाई साइड्स क्या क्या दी हैं, x दी है, 2x और x by three. अब आप कोई भी ले ले, ये मान लिया मैंने x ले ली जो ये ऐसे जा रही है, है ना, और आप लेंथ बोल सकते हैं। और ये जो है मान लिया ब्रेड्थ की अगर बात करूं तो ये 2x है मान लिया, और ये जो हाइट है ये जो पीछे दिख रही है वो क्या है, x by three है। कितनी है, x by three. Clear है भाई। अब यहां पे हम बात करें तो हमें क्या गिवन है, सम गिवन है। सम मान लिया, सम को मैं s से डिनोट कर लेता हूं। किससे डिनोट कर लें, s से। और किसका सम गिवन है भाई, सरफेस एरिया किसका, rectangular parallelepiped का। तो surface area of rectangular parallelepiped, rectangular parallelepiped, P I P E D, parallelepiped ऐसे लिख देता हूं शॉर्ट में, ठीक है। रेक्टेंगुलर आप पूरा लिखना चाहें तो पूरा लिख देंगे, surface area of rectangular parallelepiped plus plus, देखो बात कर रहे हैं ना सम की, तो रेक्टेंगुलर parallelepiped का सम और किसका सम, एक sphere का सम, sphere. तो सरफेस इसका sphere का भी क्या है, सरफेस एरिया ही है, सरफेस एरिया ऑफ sphere. तो बात हो रही है sphere की भी, तो हम यहां पे बात करें, देखो parallelepiped की तो बात करें तो इसकी तो साइड दे रखी है, लेकिन बात करें sphere की तो उसकी radius नहीं है ना, तो हम मेंशन कर लेंगे, लेट कर लेंगे, लेट लेट radius जो है R A D I U S, radius of sphere मैं लेट कर लेता हूं भाई, क्या है, आर है, ठीक है। अब ये गिवन है कि सम जो है सरफेस एरिया rectangular parallelepiped का और सरफेस प्लस है सरफेस एरिया sphere का, वो क्या है, कांस्टेंट है, क्या है, कांस्टेंट है। तो आप इसको ये कह सकते हैं कि एस जो है ना, यहां यहां ये जो एस लिखा है, ये जो मैं लिखूंगा इन दोनों का सम, वो ये एस जो है यहां पे क्या है, कांस्टेंट है। एस क्या है, कांस्टेंट है। आप इसको के से भी डिनोट कर सकते हैं, कोई भी नाम दे दे कांस्टेंट को, यहां मैंने एस से डिनोट कर लिया है, आप इसको के भी लिख सकते थे, के भी लिख सकते हैं, कांस्टेंट बोल रहा है, के से डिनोट कर दे और एस से करें तो एस से कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब मान लिया मैंने इसको एस से डिनोट कर रहा हूं। अब बात करूं मैं सरफेस एरिया parallelepiped का, तो एक क्यूबॉइड ही है, तो क्यूबॉइड का अगर हम बात करें सरफेस एरिया की, तो सरफेस एरिया क्या होगा। अब सरफेस एरिया की बात करें तो भाई अगर हम बात करें सरफेस एरिया की तो क्या हो जाएगा, ट्वाइस ऑफ, ट्वाइस ऑफ क्या होगा, देखो ट्वाइस क्यों लिखा मैंने, क्यूबॉइड का अगर हम बात करें तो लेंथ और हाइट जो अगर है, मान लिया लेंथ हो गई और हाइट हो गई, तो ये एक फेस का एरिया हो गया, सेम दूसरे फेस का भी यही होने वाला है। तो लेंथ और हाइट की अगर हम बात कर लें, या लेंथ और ब्रेड्थ ले लेते हैं पहले, क्या ले लें, लेंथ और ब्रेड्थ ले लें, तो लेंथ ले लें और ब्रेड्थ ले लें, तो मान लिया फर्श का हो गया। आप इसको एक रूम के रूप में आप इसको मान के चलें कि आप एक जिस रूम में खड़े हैं वो एक क्यूबॉइड शेप का है और उसके बारे में बात हो रही है। तो इसमें पूरे का अगर अपने को सरफेस एरिया की अगर हम बात करेंगे तो लेंथ और ब्रेड्थ ले ली तो फर्श हो गई भाई, और लेंथ और ब्रेड्थ छत में भी है, छत में हाइट नहीं होती ना, तो लेंथ और ब्रेड्थ फर्श में हो गई और छत में हो गई। तो छत अगर हम बात करें लेंथ और ब्रेड्थ की, तो यहां पे देखो ये एल का काम कर रहा है, ये बी का कर रहा है और ये एच का कर रहा है, ऐसे ही लिखे है ना मैंने, ये लेंथ, ये ये एल है, एल इज इक्वल टू, ये बी इज इक्वल टू और ये H is equal to, height is equal to. तो हम बात करें एल और बी की, एल इंटू बी, तो ये क्या हो जाएगा, two x into x, two x square बन जाएगा, ठीक है। कितना बढ़ जाएगा, ये टू करने की जरूरत नहीं है, फिर अगर मैं वैसे लिख रहा हूं तो मैं यहां पे टू नहीं करूंगा, चलो मैं ये टू हटा देता हूं, टू किस लिए करते हैं, क्योंकि एक फेस ही लिया है और फिर दूसरा फेस भी लेना है तो मैंने टू लगा दिया था, है ना। तो हम बात करें अगर इसकी तो दोनों फेस की कर लेते हैं। तो ये L इंटू बी यानी कि टू एक्स इंटू एक्स क्या हो जाएगा, टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा भाई, टू एक्स स्क्वायर। ये एक का हुआ, किसका हुआ, एक फेस का हुआ, ये एक का ही हुआ ना एरिया, यानी कि अगर हम बात करें फर्श की तो फर्श का ही हुआ, और इसको दो से मल्टीप्लाई कर दें तो छत का भी हो जाएगा। तो मैं यहां चार लिख दूं सीधा, फोर प्लस प्लस, ये तो हो गया छत और फर्श का। अब बात करें चार दीवार बच गई तो दीवारों का कैसे, देखो दीवार में क्या है, लेंथ है और हाइट है, तो लेंथ और हाइट की अगर हम बात करें, देखो लेंथ और हाइट, तो इसका multiply twice of x by three का और x का मल्टीप्लाई, भाई x by three into x से तो एक फेस आ गया और सेम साइड दूसरी साइड भी है तो इसको ट्वाइस करेंगे, ठीक है, प्लस लेंथ और हाइट भी आ गई। अब ब्रेड्थ और एक फेस और रह गया जिसमें ब्रेड्थ है और हाइट है, तो b into h, b into h मतलब two x into h, h यानी कि x बाई थ्री, और इसका क्या करेंगे, ट्वाइस करेंगे। क्लियर है? अगर आप चाहें तो ट्वाइस को बाहर भी लिख सकते थे, कोई दिक्कत नहीं है, फॉर्मूला वही लगा लेंगे। ये हो गया प्लस, ये तो हुआ कि इसका, अगर इसकी बात करें तो ये लिखा है मैंने पूरा surface area rectangular parallelepiped का, ठीक है। तो जब खाली सरफेस एरिया लिखता है ना, इसका मतलब टोटल सरफेस एरिया की बात हो रही है। Plus surface area of sphere, अब sphere का मतलब गोला, sphere का मतलब ये sphere की बात कर रहा है, ठीक है, ये sphere है अपना, आप सर्कल ना समझे, ये क्या है, sphere है भाई, ठीक है। अब sphere की अगर हम बात करें और उसके सरफेस एरिया की, तो अगर radius उसको आर से माना है तो ये क्या हो जाएगा, फोर पाई आर स्क्वायर, क्या हो जाएगा इसका, फोर पाई आर स्क्वायर, यही होगा सरफेस एरिया। तो इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लें तो S is equal to क्या आ जाएगा, देखो फोर एक्स स्क्वायर यहां से प्लस यहां से two by three x square plus दो दूनी चार, four x square by three बनेगा plus four pi r square. अब यहां से देखें तो देखो इसका थ्री अगर एलसीएम ले लूं मैं, थ्री एलसीएम ले लूं तो क्या बन जाएगा यहाँ twelve x square plus two x square plus four x square और plus four pi r square, ये चल रहा है। अब और देखें तो बारह, ये कितना फोर्टीन और कितना हो गया, फोर्टीन और फोर कितना हो गया भाई एटीन, एटीन को थ्री से डिवाइड करेंगे तो सिक्स एक्स स्क्वायर आ जाएगा। ये ये पूरा क्या आ गया, ये ब्रैकेट में लिखा है वो six x square plus four pi r square, ये एस चल रहा है, क्या चल रहा है, एस चल रहा है। अब देखो यहां पे आगे जब चलेंगे हमें हमें करना क्या है, हमें प्रूव करना है, क्या करना है, प्रूव करना है, prove that sum of their volumes is minimum, कि उनके volumes का सम minimum है।
किनके वॉल्यूम का, मतलब इसके वॉल्यूम का प्लस इसके वॉल्यूम का सम, सम है ना, क्या कह रहा है सम, उनके वॉल्यूम का क्या है, minimum है। यदि, अच्छा वो है कब, यदि x is equal to 3 times the radius of the sphere, अगर x जो है वो 3 टाइम्स है radius of sphere के, तब ऐसा होगा। तो ये जो है ना, ये x is equal to 3r, ये तो आएगा अपना, जब हम करेंगे तब आएगा, ठीक है ना। तो अगर ऐसा है, हमें प्रूव करना है कि अगर ऐसा है तभी ये minimum होगा, क्या, वॉल्यूम, उनके वॉल्यूम का सम। फिर आगे एक क्वेश्चन और भी पूछा है इसने, also find the minimum value of the sum of their volumes, उस की जो वॉल्यूम है उसकी minimum वैल्यू भी हमने बतानी है उनके volumes की, ठीक है, minimum वैल्यू भी बताएंगे। तो यहां पे अगर हम बात करें तो हमें क्या करना है भाई, प्रूव करना है कि सम उनके वॉल्यूम का minimum है। तो वॉल्यूम को minimum करना है तो वॉल्यूम को आगे लेके चलना है हमने, है ना, और उसको एक ही वेरिएबल में बनाना है, उसके बाद हम उसको डिफरेंशिएट करेंगे। तो यहां से अगर हम बात करें, देखो एक वैल्यू निकाल लेता हूं मैं, यहां से मान लिया मैंने आर की वैल्यू निकाल लेता हूं एक्स के रूप में, तो यहां से क्या हो जाएगी, एस माइनस, ये एस है भाई, कभी भी आप 5 समझें, ठीक है, s माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर, ठीक है, upon four pi, upon four pi is equal to, देखो ये फोर पाई है, ये इसके नीचे आ जाएगा आर स्क्वायर, आर की वैल्यू चाहिए तो इस पे अंडर रूट लगा दूं मैं, इस पे क्या लगा दिया अंडर रूट, यहां से मैंने आर की वैल्यू निकाल दी है, क्लियर है। अब मुझे आगे क्या कहा है इसने, प्रूव करना है कि sum of their volume is minimum. तो वॉल्यूम की बात हो रही है, वॉल्यूम, अगर वॉल्यूम को वी से डिनोट कर लें तो वॉल्यूम देखो, अब वॉल्यूम, इसका वॉल्यूम की अगर हम बात करें तो क्या होगा, L into B into H, यानी कि L यानी कि x into two x into x by three, volume हो गया प्लस, ये तो इसका वॉल्यूम हुआ। अब बात करें sphere के वॉल्यूम की, तो sphere का वॉल्यूम जो है वो क्या होता है भाई, अगर हम sphere के वॉल्यूम की बात करें, देखो surface area four pi r square है ना, और बात करें वॉल्यूम की तो four by three pi r cube, यही होगा four by three pi r cube. अगर पूरे sphere के वॉल्यूम की बात करें तो four by three pi r cube होगा। अब हम क्या करें भाई, यहां पे ये क्या बन गया, यहां से, यहां से बन गया, यहां कर देता हूं अब मैं इसको, देखें यहां करें तो ये v is equal to क्या बन गया अपना, ये two by three x cube बना, two by three x cube plus four by three pi और आर क्यूब है, क्या है आर क्यूब. तो यहां पे देखें तो आर की वैल्यू मुझे v को minimum करना है, इसको प्रोसीड करेंगे तो पूरे को एक ही वेरिएबल में बना ले। अब x में मान लो मैं इसको बना लूं तो ये r की वैल्यू जो मैंने निकाल ली है x के रूप में, वो अब रख देते हैं r की वैल्यू यहां, है ना, तो r की वैल्यू x के रूप में रखेंगे तो यहां इसकी पावर वन बाई टू है तो इसकी पावर होल पे तीन चल रही है तो थ्री बाई टू बन जाएगी, यानी कि मैं लिख देता हूं इन टू में s, ये s है भाई, छोटा लिख देता हूं ताकि आप गलत ना समझे इसको, कभी फाइव ही समझ रहे हो। S minus six x square minus six x square upon, upon क्या है फोर पाई, इसकी होल पावर कितनी बढ़ने वाली है, थ्री बाई टू बढ़ जाएगी। कितनी बढ़ जाएगी, थ्री बाई टू। अब हम क्या करेंगे, इसको x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे, ठीक है। यहां s के रिस्पेक्ट में नहीं, क्या बोल रहा हूं, x के रिस्पेक्ट में। ये s तो कांस्टेंट है, उसने बोला था s, मैंने कांस्टेंट s नाम दिया था, आप k भी नाम दे सकते थे इसको, है ना। तो अब इसको <clears throat> डिफरेंशिएट करें with respect to x, differentiate with respect to x करो भाई, तो क्या होगा, dv by dx is equal to, ये टू बाई थ्री तो रहेगा, इंटू इसका हो जाएगा three x square plus four by three pi तो रहेगा, इसका जब डिफरेंशिएशन करेंगे तो पहले पावर का तो थ्री बाई टू आगे आ जाएगा, और यहाँ पे s minus six x square by four pi, और इसमें से एक कम करके लिखेंगे तो कितनी बचेगी, आधी पावर बचेगी ना, आधी बचेगी। अब करेंगे हम इसके अंदर का डिफरेंशिएशन, तो इसके अंदर का करेंगे डिफरेंशिएशन, तो यहां पे देखो इसके अंदर का डिफरेंशिएशन हम लोग करेंगे तो इसका डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा भाई, आप ये जो है ये वन बाई फोर पाई को तो मैं साइड में लगा लेता हूं, वन बाई फोर पाई को, है ना, वन बाई फोर पाई को साइड में लगा लिया। अब इनटू में, अब इसकी अगर हम बात करें तो इसका डिफरेंशिएशन करना है तो एस का तो जीरो हो जाएगा, इसका डिफरेंशिएशन यहां से क्या आ जाएगा, माइनस ट्वेल्व, कितना आ जाएगा, तो इनटू में माइनस ट्वेल्व एक्स लिख देता हूं मैं। देखो मैंने अंदर का डिफरेंशिएशन किया तो मेरा ये आया वन बाई फोर पाई, मतलब कहने का ये है कि ये फोर पाई इसके भी नीचे है तो इसका तो जीरो हो गया, लेकिन इसके साथ है वो minus six x square by four pi है तो वन बाई फोर पाई तो साइड में लगा लिया और माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर का माइनस ट्वेल्व एक्स आ गया डिफरेंशिएशन। ये तो अंदर का हो गया यार, ये मैंने बाहर का कर ही दिया था पावर का। क्लियर है भाई? अब आगे देखो, अगर आपके डिफरेंशिएशन क्लियर नहीं है तो मैं आ, ये मैंने ये सेवन चैप्टर पूरा कवर करवा दिया है आपका, एलिमेंट्स की बुक में सेवन चैप्टर है पूरा, आप कवर अप कर लेंगे तो डिफरेंशिएशन आपका पूरा क्लियर हो जाएगा। अगर आपका डिफरेंशिएशन क्लियर नहीं है तो फिर कुछ नहीं हो पाएगा। यहां पे देखें, अब <clears throat> चार से अगर इसको ये सारे मल्टीप्लाई में है ना, यहां से लेके यहां तक कुछ कट रहा है तो काट ले भाई। देखो तीन से तीन कट रहा है और दो से दो दूनी चार, यहां पे चार से कट रहा है चार तीन बारह, और यहां भी तीन से तीन कट गया, यानी कि ये क्या आ गया अपना टू एक्स स्क्वायर, और यहां से देखें तो टू पाई है, और यहां से देखें तो देखो प्लस माइनस माइनस आया ओवरऑल, और यहां से टू पाई है और यहां माइनस का थ्री एक्स है, तो तीन दूनी छह हो गया भाई, छह पाई एक्स लिख दूं मैं इसको, सिक्स पाई एक्स, और इसके अंदर क्या चल रहा है, ये ये बचा है ना बस ये ये, तो इसको मैं लिख देता हूं अंडर रूट में, अंडर रूट में क्या, s minus six x square, और इस पे भी अंडर रूट लगा देता हूं जो नीचे है इस पे, तो इसको अंडर रूट लगाऊं तो टू बनेगा और ये इसका रूट पाई लिख देता हूं, ठीक है। ये अंडर रूट अलग अलग लगा लिया, वन बाई टू का मतलब अंडर रूट है, इस पे अलग और इस पे अलग हो गया। यहां से ये तीन दूनी छह पाई और एक्स यही बचा भाई। और देखो एक और भी हम छोड़ रहे हैं यहाँ पे, ये पाई तो हमने कुछ किया ही नहीं, तो इस पाई से ये पाई कट सकता है तो काट लो भाई, ये खत्म करो इसको, क्यों रखे हम बोझ को, है ना। तो कितना बचा, केवल टू और माइनस थ्री एक्स, यानी कि माइनस का सिक्स एक्स इंटू में ये बचा, और इसको मैंने अंडर रूट इस पे और इस पे अलग अलग लगाया, इसका टू बन गया, इसका रूट पाई लिख दिया, क्लियर। अब देखो दो से ये कट रहा है तो दो से इसको काट दो भाई, दो तीय छह, तो ये आ गया two x square minus three x into s minus six x square, और यहां चल रहा है इसमें अपोन में रूट पाई, क्या चल रहा है, रूट पाई। अब मुझे क्या करना है, फॉर Maxima और Minima के लिए डीवी बाई डी एक्स को जीरो रखना पड़ेगा। फॉर मैक्स तो रखो, फॉर Maxima, फॉर Maxima और Minima के लिए हम क्या करें भाई, dv by d x is equal to zero रखो, तो इसको जीरो रखेंगे तो two x square, two x square minus three by three x under root of s minus six x square upon root pi को हम जीरो के इक्वल रखें, तो इसको अब उधर लेके जाएंगे तो ये प्लस में बढ़ जाएगा, ये जो माइनस में दिख रही है टर्म ये प्लस में बढ़ जाएगी। यहां पे क्या हो जाएगा, यहां से two x square is equal to three x और under root of s minus six x square upon root pi. अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, क्या कर ले, क्रॉस मल्टीप्लाई। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो two root pi into x square is equal to three x into s minus six x square हो गया भाई। अब यहां पे इसको सिंप्लीफाई और करें तो हम क्या कर ले, स्क्वेयरिंग बोथ साइड कर लेते हैं, क्या कर लें, स्क्वेयरिंग बोथ साइड कर लें, है ना। तो ये जो अंडर रूट का झंझट है ये खत्म हो जाएगा और इधर भी अंडर रूट है ये खत्म हो जाएगा, कुछ कम हो पाएगा ना। और एक एक्स से एक्स तो कट रहा है भाई, तो काट लेना इसको, क्यों रखा है हमने, देखो एक एक्स से एक्स तो कट रहा है, ये इस एक एक्स से ये दो थी, यहां पे एक एक्स ये तो खत्म हो गया। अब हम स्क्वेयरिंग बोथ साइड कर देते हैं इसके, क्या कर लें, squaring both side, squaring both sides. तो स्क्वेयरिंग बोथ साइड करेंगे तो यहां पे क्या हो जाएगा, चार और यहां पाई बन जाएगा, ये एक्स का स्क्वायर आ जाएगा और यहां तीन का स्क्वायर नाइन और इस पे अंडर रूट हट जाएगा तो s minus six x square बन जाएगा, ठीक है। अब यहां पे अब हम क्या करेंगे, s की वैल्यू रख देते हैं, s की वैल्यू रख देते हैं, कुछ और कुछ कटेगा, है ना, कुछ मामला और सेट होगा अगर हम s की वैल्यू रख दें तो। S की वैल्यू क्या है अपने पास, देखो s कहां है भाई, ये रहा सिक्स एक्स स्क्वायर Six x square plus four pi r square, ये एस की वैल्यू है ना, ये हम यहां पे रखेंगे और फिर इसको सिंप्लीफाई करेंगे और यहां से किसकी वैल्यू निकालेंगे, x की वैल्यू निकालेंगे। जो वेरिएबल होता है उसकी वैल्यू निकालते हैं, हमने बार बार बोला है। यहां s की थोड़ी निकालेंगे, हमें यहां से किसकी वैल्यू निकालनी होती है, जब हम इसको dv by D x या कोई भी फॉर Maxima और Minima के लिए जीरो रखते हैं और करके लाते हैं सोल्व, तब किसकी वैल्यू निकालते हैं हम, वेरिएबल की हमेशा, ठीक है। तो यहां भी किसकी वैल्यू निकालेंगे, x की वैल्यू निकालेंगे हम, क्लियर है। तो आप पहले यहां तक नोट डाउन कर लेंगे स्टूडेंट्स, उसके बाद आगे प्रोसीड करते हैं हम इसको। अब इसको आगे देखते हैं भाई, देखो मैंने ये टर्म सब रख रखी है क्योंकि मुझे ये यूज करनी है, ठीक है। तो मैं यहां लाइन लगा देता हूं, इसके नीचे का आपने दोबारा नोट नहीं करना है, ठीक है भाई। आपने पूरा नोट कर लिया होगा यहां तक, उसके बाद आपने अब जो मैं करवा रहा हूं इसके आगे, ठीक है, वो नोट करना है, ये नीचे वाला नहीं करना है, क्लियर। अब देखो यहां पे क्या आ गया था अपना, four pi x square, four pi x square is equal to nine into s minus six x square, यही है ना। तो s की वैल्यू मैंने बोला था लिख देंगे, s की वैल्यू क्या थी अपने पास, ये थी, ठीक है। तो ये रख दो six x square plus four pi r square रख दी भाई s की वैल्यू। फिर इसके साथ में क्या है, s minus six x square, s minus six x square, clear. अब सिक्स एक्स स्क्वायर से सिक्स एक्स स्क्वायर खत्म हो गया, तो अब क्या हो गया भाई, क्या बचा, four pi x square is equal to, ये नाइन का फोर से मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी सिक्स पाई आर स्क्वायर आ जाएगा। अब देखो पाई से पाई भी कैंसिल हो गया, और यहां पे अगर हम बात करें चार से चार से कितना आ जाएगा, नाइन आ जाएगा, चार से कितना आ जाएगा ये नौ, ठीक है। तो यहां क्या आ गया अपना, x square is equal to nine r square आ गया। तो x की वैल्यू की अगर बात कर लें तो थ्री आर आ गया भाई, कितना आ गया, x is equal to three r. देखो इसने बोला भी था कि प्रूव करो कि sum of their volume is minimum. कब है minimum, जब x इक्वल होगा three times the radius of the sphere. तो x three times radius of sphere आया कि नहीं आया, लेकिन अभी ये नहीं क्लियर हुआ है कि वॉल्यूम इसका minimum है। अगर x थ्री आर है तो वॉल्यूम minimum है। वो कैसे क्लियर होगा, अब हम डी स्क्वायर डी स्क्वायर दोबारा डिफरेंशिएट करेंगे हम इसको, dv by D x को, है ना, दोबारा डिफरेंशिएट करेंगे तो d v square d square v upon d x square करो भाई, दोबारा डिफरेंशिएट करें तो टू एक्स स्क्वायर का क्या हो जाएगा, फोर एक्स आ जाएगा, माइनस इसका देखें तो थ्री बाई पाई को तो मैं रख लेता हूं, थ्री बाई ये थ्री और रूट पाई को तो एक साथ में रख लेता हूं, रूट पाई रख लिया। और यहां पे देखूं तो ये जो दिख रहा है ना एक्स और अंडर रूट में ये, इसको u इंटू we लगा देता हूं, इस पे क्या लगा देता हूं, इस पे और इस पे क्या लगा दूं, u into v. Three upon root pi को साइड में लिख लिया, इस पे u इंटू we लगा दूं तो x एज इट इज, इसका डिफरेंशिएशन, तो इसका डिफरेंशिएशन कैसे होगा, पहले अंडर रूट का, तो one by two root x, x मतलब s minus s minus six x square हो गया, ये तो अंडर रूट का हुआ। अब अंदर का करेंगे तो एस का जीरो, ठीक है, और सिक्स एक्स स्क्वायर का माइनस ट्वेल्व एक्स आएगा, इनटू में माइनस ट्वेल्व एक्स प्लस, अब की बार ये अंडर रूट जो दिख रहा है वो same s minus six x square same, और x का डिफरेंशिएशन जो कि वन होगा, ठीक है, इस ब्रैकेट को कर दें बंद। यहां तक क्लियर है भाई, ये हमने इसको दोबारा डिफरेंशिएट कर दिया है। अब कुछ कट रहा है तो काट लें, दो से देखो दो से ये छह आ जाएगा, ठीक है। अब इसको लिखें आप तो देयरफॉर यहां पे d square v upon d x square is equal to, यहां क्या हो गया four x minus three upon root pi बाहर है, थ्री अपॉन रूट पाई, और अंदर क्या चल रहा है अपना, यहां से देखो माइनस का छह एक्स है और ये एक्स ये रहा, तो माइनस का सिक्स एक्स स्क्वायर आ गया, minus six x square upon upon क्या है under root of s minus six x square, और प्लस यहां चल रहा है under root of s minus six x square, ठीक है। अब हम क्या करें, देखो हम इसका एलसीएम ले लें, इसका एलसीएम ले लेते हैं, नहीं तो देखो अब हम क्या करेंगे, हमें क्लियर करना है कि ये पॉजिटिव है या नेगेटिव है, ये क्लियर करना है। और हमें क्या चाहिए, हमें वॉल्यूम मिनिमम चाहिए, और मिनिमम चाहिए तो मतलब ये पॉजिटिव आएगा, ग्रेटर देन जीरो आएगा, है ना, पॉजिटिव आएगा तो बोलेंगे पॉइंट ऑफ Minima है, मिनिमम है, ठीक है। तो इसके लिए s की वैल्यू हम रख लेंगे और फिर क्लियर होगा। तो s की वैल्यू दो जगह रखनी पड़ेगी, पहले क्या कर ले एलसीएम ले लेते हैं। तो यहां पे four x minus three by root pi, और यहां पे अब एलसीएम ले लें हम under root of s minus six x square. तो ये s जो मैंने शुरू में बड़ा ले रखा था उसको मैंने छोटा बना दिया, कभी आप कंफ्यूज हो रहे हो। अब यहां पे देखें, यहां माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर है प्लस यहां क्या हो जाएगा, ये पूरा s minus six x square बन जाएगा भाई, आधी ये आधी ये मल्टीप्लाई होंगे तो पूरा बन जाएगा। अब यहां देखें तो s की वैल्यू रख दो अब आप फोर एक्स, देखो four x minus three by root pi, और यहां पे माइनस सिक्स, और ये कितना हो गया भाई, चलो ये ऐसे ही रख लेता हूं, minus six x square plus s, s का मतलब s क्या है, ये रहा s, तो six x square, six x square plus four pi r square लिख दी वैल्यू, पल माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर और है ऊपर अपॉन, अब अंडर रूट में फिर लिखो s की वैल्यू, तो six x square plus four pi r square minus six x square यहां है, इसको कर दें बंद। यहां तक क्लियर है भाई, दोबारा डिफरेंशिएट कर रहे हैं हम, कुछ भी नया नहीं कर रहे। अब यहां पे देखें सिक्स एक्स स्क्वायर, ये माइनस का ये प्लस का कैंसिल हो गए, ये प्लस का ये माइनस का ये भी कैंसिल हो गए, तो क्या बचा भाई ऊपर से अगर देखें तो four x minus three by root pi, और यहां पे अपना four pi r square, four pi r square minus six x square, और नीचे क्या बचा, इसमें अंडर रूट में ये बचा, और अंडर रूट में ये बचा, इसका मतलब मैं इसको फोर को भाई four pi r square under root में है तो इसको टू और रूट पाई और आर लिख दूं, ठीक है भाई, अंडर रूट है सब पे अंडर रूट आएगा ना, तो चार का दो, इसका रूट पाई और इसको आर लिख सकते हैं। अब इसका अंदर मल्टीप्लाई अगर आप करना चाहें रूट पाई का, तो इसका तो कर दो भाई, क्यों रूट पाई रखा है इसको, है ना। तो ये क्या बन जाएगा, four x minus three by, इसको मैं लिख देता हूं रूट पाई और ये पाई से पाई, ये टू पाई पूरा बन जाएगा, टू पाई आर आ जाएगा नीचे से, और ऊपर से क्या है इंटू में four pi r square minus six x square. यहां तक क्लियर है। ये आ गया अपना d square v upon d x square, ये आया है, ठीक है। तो अभी क्या करेंगे, अभी तो वैल्यूज रखेंगे हम। क्या वैल्यू रखेंगे भाई, जो हमने निकाली है x is equal to three r. क्या निकाली है, x is equal to three r. ये हम जहां भी x अपने को नजर आ रहा है उसमें रखेंगे, ठीक है। पहले तो ये ये जो दिख रहा है ना, ये जो दिख रहा है माइनस थ्री बाई ये, इसको अंदर मल्टीप्लाई करते हैं हम, इससे भी और इससे भी, ठीक है। या आप नहीं भी करते तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप यहां पे x की जगह थ्री बाई आर रखेंगे वैल्यू। क्या रखेंगे, x की जगह थ्री बाई आर, और फिर हम देखेंगे कि ओवरऑल वैल्यू पॉजिटिव आती है ये सारी या नहीं आती है। अगर पॉजिटिव आती है तो ये मिनिमम हो जाएगा। तो पहले आप यहां तक नोट डाउन कर लेंगे, उसके बाद हम आगे प्रोसीड करते हैं इसको। अब इसको आगे प्रोसीड करते हैं वही देखो, ये d square v upon d x square जो है, d square v upon d x square is equal to four x है ना। हम क्या करें, इसमें वैल्यू रख लेते हैं, क्या x is equal to three r रखेंगे हम, x जहां भी दिखे आपको थ्री आर रखेंगे। ये x ही है, कभी आप मल्टीप्लाई में समझ रहे हो इसको। देखो फोर एक्स, x यानी कि three, four into three r, ठीक है, minus three upon two pi और आर को आर ही रहने दें, और यहां क्या है फोर पाई आर स्क्वायर, तो आर स्क्वायर रहने दें, minus six x square, x square मतलब थ्री आर का स्क्वायर, थ्री आर का स्क्वायर। क्लियर भाई। अब इसको करो तो यहां से कितना आ गया ट्वेल्व आर माइनस ये इसका इससे मल्टीप्लाई कर दो तो क्या हो जाएगा twelve pi r square upon two pi r, नीचे है टू पाई आर, और अब इसको इससे भी मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, और छह तीय अठारह upon two pi r into इसका मल्टीप्लाई और बचा है ना, मतलब ये, तो ये थ्री आर का स्क्वायर मतलब नाइन आर स्क्वायर आ जाएगा यहां से। क्लियर। अब इसको सोल्व करें भाई आप तो कितना बनेगा, देखो यहां से सोल्व करें हम दो से आ, ये कितने पे कट जाएगा, दो नीम अठारह, नौ पे कट जाएगा, और ये भी मल्टीप्लाई में है ना इसके साथ, तो आर से एक आर कट जाएगा यहाँ, और इसको देखें तो पाई से पाई कट जाएगा, एक आर से एक आर कट जाएगा, दो से छह आ जाएगा, तो ये कितना आ गया ट्वेल्व आर माइनस, यहां से अगर देखें तो एक आर बचा है बस और सिक्स बचा है तो सिक्स आर, और प्लस नौ, नौ निम इक्यासी, एट्टी वन आर, आर बच गया भाई, अपॉन पाई भी चल रहा है, अपॉन क्या चल रहा है नीचे पाई चल रहा है, है ना पाई, ठीक है। अब ये सिक्स आर ये कितना बच गया, सिक्स आर बच गया, plus eighty one R by pi, ठीक है। अब इसको ये ओवरऑल क्या दिख रहा है मुझे, पॉजिटिव, भाई आर कभी भी नेगेटिव होगा नहीं, आर क्या था, sphere की radius ही तो थी, ये क्या है ओवरऑल पॉजिटिव, तो पॉजिटिव है तो इसका मतलब आप क्या लिख सकते हैं यहां से, देयरफॉर, देयरफॉर ये क्या है भाई अपना, आ, क्या हुआ, minimum हुआ, ग्रेटर देन जीरो मतलब पॉजिटिव मतलब minimum, क्या minimum हुआ, वॉल्यूम minimum हुआ। तो आप लिखेंगे यहां पे therefore, therefore, therefore volume, volume जो है किसका, इन दोनों का, किन दोनों का, एक तो अपने पास rectangular parallelepiped था और एक क्या था, sphere था। तो volume will be minimum, will be minimum, minimum कब, when, when x is equal to three R है, यानी कि x equal to three times है radius of sphere के, तब वॉल्यूम minimum है। देखा ना हमने x is equal to three R रख के, तो ये है ना, ये क्लियर भाई। इसके बाद आपने यहां से ये नोट करना है, इसके नीचे नहीं जाना है जो मैंने रेड लाइन लगा रखी है, ठीक है। अब हमें आगे क्या पूछा है इसने, also find the minimum value of the sum of their volume. हमें minimum वैल्यू भी निकालनी है, ठीक है, किसकी, sum of their volume, volume की। तो बात करें हम वॉल्यूम की, तो वॉल्यूम देयरफॉर, देयरफॉर वॉल्यूम जो है, वॉल्यूम v से डिनोट कर लें, इज इक्वल टू वॉल्यूम क्या है भाई, वॉल्यूम क्या था, ये था ना वॉल्यूम, नहीं मिटाया तो काम आ रहा है ना। अब देखो यहां पे क्या हो गया, two x cube by three था, ये क्या है, two x cube by three plus four by three pi r cube है भाई। अब यहां पे रख दो आप, वैल्यू रख दें हम, क्या कर दें, वैल्यू रख देते हैं, ठीक है। तो वैल्यू रखो, तो यहां से two by three, three R का whole cube plus four by three pi, और ये आर को आर रहने दे, ठीक है। यहां से कितना आ जाएगा, तीन तीन नौ नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस को दो से मल्टीप्लाई कर दो भाई, फिफ्टी फोर, ठीक है ना। सत्ताईस का मल्टीप्लाई कर दिया हमने दो से भी, आर क्यूब बाई थ्री आ गया, यहां से कितना आ गया, बाई थ्री, ठीक है। ये तीन तीन नौ नौ तीन सत्ताईस और सत्ताईस दूनी चौवन, आर क्यूब बाई थ्री और plus four by three pi r cube यहां है, चल रहा है। अब यहां से देखें तो कुछ कॉमन आ रहा है तो कॉमन ले ले भाई। यहां से देखो चौवन है, यहां चार है, तो दो कॉमन नजर आ रहा है ना, ऊपर से चार तो आएगा नहीं। अब यहां आर क्यूब है, यहां भी आर क्यूब है, तो आर क्यूब ले लो, और थ्री यहां नीचे है ही भाई, पूरे का एलसीएम थ्री है, तो वन बाई थ्री कॉमन आ रहा है ना, थ्री कॉमन ले लो। तो यहां से क्या बच गया, यहां से देखें तो ट्वेंटी सेवन, दो से यहां आएगा ट्वेंटी सेवन, आर क्यूब तो बाहर आ चुका, प्लस और यहां से क्या आ जाएगा, दो बाहर आया ना तो दो बच गया, और आर क्यूब बाहर आ चुका तो पाई बच गया यहाँ, ये आ गया, यही क्या आ गया, इसका वॉल्यूम आ गया। और वॉल्यूम को लिखना है तो आप आ, मतलब क्यूब यूनिट जो है वो क्या हो जाएगी, क्यूबिक यूनिट हो जाएगी इसकी। वॉल्यूम किसमें होता है, क्यूब में होता है ना, ये है आपका वॉल्यूम। ठीक है, ये था आपका इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन। देखिए फ्रेंड्स, मैं लाइन लगा देता हूं, आपने जो है जो नोट कर लिया था, मैंने करवाया था वहां तक, उसके बाद आपने यहां से लेके और यहां इसके ऊपर ऊपर जो है इसके बाद आपने ये नोट डाउन कर लेना है। ये है आपका क्वेश्चन नंबर 36 कंप्लीट होता है, ये एक्सरसाइज कंप्लीट होती है। बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज थी, अगर आप शुरू से नहीं देख रहे हैं तो आप जरूर इसको शुरू से देखें, किसी भी बोर्ड से हो आप, भले ही 6 नंबर का क्वेश्चन इससे आना ही आना है। उम्मीद करता हूं कि आपको ये एक्सरसाइज बहुत अच्छे से समझ आई होगी, आप इसको नोट डाउन कर लेंगे और ज्यादा से ज्यादा हमें सपोर्ट करें और मोटिवेट करें। Thanks for watching my videos.